नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम करने जा रहे हैं worksheet number 59 या क्रियाकलाप उनसठ। ये 11 सितंबर 2020 की है। यहाँ पे बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपनी क्लास और सेक्शन, और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। हमारी वर्कशीट का टाइटल यानी शीर्षक है हेल्दी VEGETABLES। हम फ्रूट्स के ऊपर दो तीन वर्कशीट कर चुके हैं, तो आज नंबर आता है VEGETABLES का। पहले हम दो चार लाइनें इंग्लिश में पढ़ेंगे, मैं साथ-साथ उनका मीनिंग भी बताता जाऊंगा, उसके बाद हम वही लाइनें हिंदी में भी पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। VEGETABLES are an important part of our food. वो क्या कह रहा है, सब्जियां हमारे खाने का एक अहम हिस्सा होती हैं। Eating VEGETABLES makes us healthy and strong. सब्जियां खाने से हमारा शरीर कैसा हो जाता है, हेल्दी यानी स्वस्थ और स्ट्रॉन्ग यानी ताकतवर। Different parts of plants are eaten as VEGETABLES. तो ये क्या कह रहा है कि एक पौधे के अलग-अलग हिस्सों को हम सब्जी के रूप में खाते हैं। अब पौधे के अलग-अलग हिस्से कौन से होते हैं, ये देखिए, एक पौधे में रूट्स यानी उसकी जड़ें होती हैं जो ज़मीन के नीचे होती हैं, फिर स्टेम यानी उसका तना होता है, उसकी लीफ यानी उसकी पत्तियां होती हैं, और फ्लावर्स यानी फूल भी होते हैं, और फ्रूट्स यानी फल। और फल के अंदर एक और चीज़ होती है सीड्स, सीड्स यानी बीज, जिससे हम नया पौधा उगा सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। तो ये क्या कह रहा था कि हम एक पौधे के अलग-अलग हिस्सों को सब्जियों के रूप में खाते हैं, वो देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल यानी उदाहरण के तौर पर, वी ईट लीव्स, हम पत्तियां खाते हैं, in the form of spinach and cabbage. किसके रूप में? स्पिनच यानी पालक और कैबेज, कैबेज यानी बंद गोभी। आगे वी ईट रूट्स, रूट्स यानी जड़ें, in the form of potatoes, turnip and carrots. किस रूप में खाते हैं हम जड़ें यानी roots? In the form of potatoes यानी आलू, टर्निप यानी शलगम एंड कैरेट्स यानी गाजर। Pumpkin and brinjal are the fruits of vegetable plants. तो क्या कह रहा है, पंपकिन यानी सीताफल या जिसको हम पेठा भी बोलते हैं, एंड ब्रिंजल, ब्रिंजल यानी बैंगन। ये क्या है, आर द फ्रूट्स, ये क्या है, उसके फल हैं, एक पौधे के फल हैं। Peas and corn are the seeds that we eat. तो क्या कह रहे हैं, पीज यानी मटर और कॉर्न यानी मक्का, ये क्या है, ये सीड्स हैं, ये बीज हैं जो कि हम खाते हैं। Some VEGETABLES are cooked while some can be eaten raw. तो क्या कह रहे हैं, कुछ सब्जियां हम पका कर खाते हैं, कुक्ड यानी पका कर खाना, and some can be eaten raw, raw यानी कच्चा, और कुछ को हम कच्चा ही खा सकते हैं। तो चलिए अब इसको फटाफट हम हिंदी में भी पढ़ लेंगे।
सब्जियां हमारे भोजन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हैं। सब्जियां खाने से हम स्वस्थ और ताकतवर बनते हैं। पौधे के अलग-अलग भागों को सब्जियों के रूप में खाया जाता है। उदाहरण के लिए हम पत्तियों को पालक और बंद गोभी के रूप में, जड़ों को आलू, शलजम और गाजर के रूप में। अब यहाँ पे शलजम लिखा हुआ है, इसको कई लोग शलगम के नाम से भी जानते हैं। सीताफल और बैंगन पौधे के फल हैं और मटर और मक्का बीज हैं जिन्हें हम खाते हैं। कुछ सब्जियों को पकाकर व कुछ सब्जियों को कच्चा भी खाया जाता है। तो चलिए इसी के आधार पर हम ये आसान से प्रश्न कर देते हैं। नंबर एक, वो क्या कह रहा है? ईटिंग vegetables मेक्स अस, वो क्या कह रहा है? सब्जियां खाने से हम कैसे बन जाते हैं? हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग। इसको हिंदी में भी हम लिख लेंगे, सब्जियों को खाने से हम स्वस्थ और ताकतवर बनते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Write the names of two root vegetables, यानी दो सब्जियों के नाम लिखिए जो जड़ हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा था, तो इंग्लिश में हम लिख सकते हैं पोटेटोज एंड कैरेट्स, और इसी को हिंदी में लिख देंगे आलू और गाजर। तो चलिए आगे चलते हैं। नंबर तीन, write the names of two leafy vegetables. ये क्या कह रहा है? दो पत्तेदार सब्जियों के नाम लिखिए। तो ये भी हमने पढ़ा था। तो इंग्लिश में हो गए स्पिनच और कैबेज, और हिंदी में हो गए पालक और बंद गोभी। तो चलिए आगे चलते हैं, नंबर फोर पर आते हैं। Write the names of two vegetables that are green in colour. ऐसी दो सब्जियों के नाम लिखिए जो हरे रंग की होती हैं। चलिए बड़ा ही आसान है। पहले हम लिख सकते हैं लेडी फिंगर यानी भिंडी, और उसके बाद दूसरा हम लिख सकते हैं बॉटल गॉर्ड यानी लौकी। तो चलिए ये भी हो गया, आगे चलते हैं। Number five, look at the picture above. Above का मतलब होता है ऊपर, लेकिन यहाँ साइड में है picture. And identify the vegetables. वो क्या कह रहा है? ऊपर दिए गए चित्र को देखिए और सब्जी को पहचानिए। तो ये कौन सी सब्जी है, इधर देख, चित्र में देख के आप बता सकते हैं। तो ये है टर्निप यानी शलगम, इसका हम नाम लिख देंगे यहाँ पर। तो ये भी हो गया। आगे देखते हैं, वेयर डज it grow, यह कहाँ उगती है। तो जैसे अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ये कहाँ उगती है? जमीन के नीचे, क्योंकि ये क्या है एक प्लांट का रूट यानी उसकी जड़ें हैं। तो हम यहाँ पे आंसर लिख देंगे अंडरग्राउंड यानी जमीन के नीचे। चलिए आगे देखते हैं। Name another vegetable that grows in the same way. वो क्या कह रहा है? एक और ऐसी सब्जी का नाम लिखिए जो टर्निप यानी शलगम की तरह अंडरग्राउंड यानी जमीन के नीचे उगाई जाती है। तो चलिए लिख देते हैं वो भी। अभी हमने पढ़ा था ऊपर पोटेटोज यानी आलू। आप इसके अलावा और भी नाम लिख सकते हैं, बहुत सारी सब्जियां होती हैं जो ज़मीन के नीचे उगाई जाती हैं। आपका जो मन करे आप वो नाम लिख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं।
Number six, draw and colour the vegetable that you like to eat the most. अपनी मनपसंद सब्ज़ी का चित्र बनाकर उसमें रंग भरिए। तो इसमें बच्चे अपनी मनपसंद सब्ज़ी का चित्र बनाएंगे जो सबसे ज़्यादा खाना पसंद करते हैं और उसमें कलर भी कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।